मुख्यमंत्री कमलाज जी आप भले ही अपनी कितनी भी पीड थप थपाने लेकिन आपकी कॉंग्रेस और आपकी सरकार में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा यह हम नहीं कह रहे हैं कहना है आपकी कॉंग्रेस की विधायक सुनीता पटेल का मुख्यमंत्री कमलाज जी कुछ कीजिए आपकी विधायक पार्टी और आपके प्रशाशन के रवाईये से इतनी परिशान है कि उनका दुख अब मंच से सारवजनिक हो रहा है अपनों वाख कॉंग्रेस से भी मिले धोके की वजह से विधायक सुनीता पटेल बेहत परिशान मुख्यमंत्री कमलाज जी आप भले ही अवयद रेत उत्खनन ना होने के दावे करते रहे हों लेकिन आप ही के मंत्री और विधायक सारा सच बया कर आपके सिस्टम को कड़गरे में खड़ा कर देते हैं अब गाडरवारा की विधायक सुनीता पटेल को ही देख लें वर्मान मेले के उद्खाटन मौके पर विधायक सुनीता पटेल रेत के अवयद उत्खनन पर व्यथित नजर आई और उन्होंने ये भी बोल दिया कि मा नर्मदा की गोज में बैट कर रोने का मन कर रहा है कि मुझे रेत का वयद उत्खनन नहीं रोक पाई उनका कहना है प्रशाशन के अधिकारी ठेले में रुपए तो ढून लेते हैं लेकिन ठाने के सामने से निकल रहे रेत के अवयद ट्रक नहीं रोक पाते अगर मुझे सीफा भी देना पड़े तो मैं सीफा दोंगी मैं रेत क कि अवयद खनन रोकने का वचन पूरा नहीं कर पा रही हूं कमलनाज जी आपके एक साल के राज में विधायकों का ये हाल है पूरी मैं भड़ी लेकिन मुझे तीन तरह से धोका मिला दूसरी पार्टीों से भी मिला खुरकी पार्टी से मिला और प्रसासन से भी मिला और सबसे जाला मेरे अपनों से मिला मा नरवदा के सामने मैं कहने से कभी नहीं चूकती। कमलनाच जी रेत की खेती से आपके राज में भी आपके अधिकारी जम कर माल कूट रहे हैं और रेत का काला कारोबार जारी है आपकी विधायक सुनीता पटेल की माने तो उन्हें रेत के काले कारोबार को लेकर कॉंग्रेस और प्रशाशन से धोका ही मिला है आप ही के लोगों का कहना है जब मंत्री अधिकारियों से कहें तो कारवाई कर दी जाती है बाकी रेत का वैद दंदा अधिकारियों की नगर में तो आता ही नहीं कमलनाच जी आपके लोगों की पीड़ा इसलिए भी बहुत वाजिव है कि चुनाव से पहले घोशना पत्र में मतदाताओं से भी रेत अवैद उत्खनन को रोकने का वादा आपकी पाथी ने किया था कमलनाच जी कभी मैदान में जाकर भी हाल देख लिया करें कि आपके राज में आपके लोगों की ही क्या गत हो रही है विधायक सुनीता पतेल ने तो यह भी कह दिया कि मुझे किसी की दम पर टिकेट नहीं मिला मुझे तो नर्मदा जी की क्रपा से टिकेट मिली है मैं सीफा दूँगी तो सबसे पहले नर्मदा जी को दूँगी इसके बाद जरुवत पड़ी तो विधान सभा के सवाक्ष धरने पर बैठ जाओंगी संगीत की सवर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूटमीती तक दखन नियूज आपके हट आप देख रहे हैं दखन नियूज